नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। Guys, कल मैं बहुत ज़्यादा बिजी था तो मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, बट मैं आज दो वीडियोस के साथ आपके सामने प्रेजेंट होने वाला हूँ। जो मेरी रेगुलर वीडियो होती है डेली स्टॉक्स बाय करने के लिए, वो तो एक वीडियो मेरी रेगुलर आएगी, प्लस मैं एक और वीडियो आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने वाला हूं जो कि आप लोगों के लिए बहुत सही वीडियो है। एंड अगर आप लोगों ने अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को भी शेयर करा तो वो भी कुछ पैसा अर्न कर सकते हैं। मैं बात कर रहा हूं कोविड केसेस जो रेगुलरली हम लोग देख रहे हैं बढ़ रहे हैं एंड इंडिया के अंदर डेली बेसिस पे क्रॉस कर रहा है मार्क 1 लाख कोविड केसेस का, जो कि रेगुलर आ रहे हैं। सो, कौन से स्टॉक्स पे हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, सारी बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर एंड आई होप आप लोगों को यहां पर कुछ सीखने को मिलेगा। इस वीडियो में तो हम लोग बात करेंगे 5 स्टॉक्स की। वो वीडियो या तो मैं कल सुबह अपलोड करूंगा या आज रात तक अपलोड कर दूंगा एडिटिंग करके, बस एडिटिंग का वर्क रह गया है। And definitely you should watch that particular video, और अगर पसंद आई तो लाइक का बटन जरूर क्लिक करिएगा। तो चलते हैं अपने एनालिसिस पे एंड ओके सो बात करते हैं आज की स्टॉक्स की कि कल कौन से स्टॉक्स पे हम लोगों को ट्रेड करके चलना है एंड कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म करके चल सकते हैं। सो, जैसा कि मार्केट ने देखा, मार्केट ने एक, हम लोग ने देखा लास्ट आवर में एक सेलिंग प्रेशर आया, शुरुआत में एक बाइंग प्रेशर आया, ठीक है। क्या हुआ इस पे, मैं आपको, मैं कल यूट्यूब पे वीडियो अपलोड नहीं कर पाया और मैं एग्जैक्ट सेम डायलॉग बोलता। मैंने अपने फ्रेंड से, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ कहीं गया हुआ था कल एंड वहां पर मैंने उन लोगों से मेरे से पूछा कि कल मार्केट में क्या हो सकता है। सो, मेरा यही था कि मार्केट शुरुआत में बढ़ेगी और आखिरी में गिरेगी एंड आज हम लोगों ने मार्केट पे बहुत पैसा कमाया है। यस, रेगुलरली मार्केट की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शंस के थ्रू अभी भी मैं आप लोगों को देखिए, मैं आपके सामने कन्फ्रंट करता हूं हर चीज, ठीक है, कि अगर वो चीज उल्टी भी जाए या तो मतलब बाय चांस उसका स्टॉप लॉस बीट करता तो भी आपके सामने प्रेजेंट हो। हमने बोला हमने भारती एयरटेल बाय कर रखा है, बहुत पैसा मिला। हमने बोला कि हमने अदानी इंटरप्राइजेस सेल कर रखा है, बहुत पैसा मिला। हमने बोला हमने जीएनएफसी बाय कर रखा है, बहुत पैसा मिल रहा है। आप समझिएगा कि मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं, आपके सामने मैं बोल के जाता हूं और अगले दिन आप उस स्टॉक को चेक कर सकते हैं कि वो कैसा परफॉर्म करता है। ओके, सो अभी भी मैं बता रहा हूं, हम लोगों ने मार्केट को शॉर्ट करा हुआ है, हम लोगों ने एक ऑप्शंस के थ्रू मतलब फ्यूचर्स में शॉर्ट कर रखा है, हम लोगों ने ऑप्शंस के थ्रू हेजिंग कर रखी है ऑन अ शॉर्ट साइड, मतलब हम लोग शॉर्ट ही है मार्केट के अंदर, हम लोगों ने एक हेजिंग स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करा हुआ है। एंड जब हम लोगों ने लिया था उसके 15 मिनट बाद एक सौ बीस रुपए का कोई ऑप्शन दो सौ अस्सी रुपए तक पहुंच गया था and we are still holding that option. Okay, so मुझे लगता है कि कल तीन से चार सौ पॉइंट तक की या मैक्स ज्यादा तक की भी फॉल हमें एक्सपेक्ट है और हम पैसा अर्न कर सकते हैं। बट बाय चांस अगर वो नहीं होता और वो ऊपर जाता है तो भी हम लोग अपनी पोजीशन को होल्ड करे रखेंगे। ऑप्शन की तो कल एक्सपायरी हो जाएगी, बट तब भी हम लोग फ्यूचर्स को होल्ड करके रखेंगे एंड ऊपर के साइड में एवरेजिंग करेंगे, बिकॉज I know जिस तरीके से कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, जो मार्केट के अंदर फियर है, जो इंडिया विक्स है, वो हम लोगों ने क्या देखा, एंड मौके में इंडिया विक्स नेगेटिव से ऊपर जाने लगे और एग्जैक्ट इंडिया विक्स अपने सपोर्ट पे है। Let me show you, India VIX check करिए जरा। ओके, यहां पर आपको क्लियर दिख रहा है, देखिए इंडिया विक्स बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होती है तो आप विक्स की तरफ ध्यान मत दीजिएगा, बट आप एक चीज देखिएगा, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अपने इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहे हैं एंड एग्जैक्ट इसी रेंज से इसने एक इंडिसाइसिव या डोजी कैंडल बनाई है अपने बॉटम से, एंड यहां से अब अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश कर सकता है। अब ये चीज आपको पता है, इंडियन, इंडिया विक्स अगर नीचे से ऊपर जाने का स्टार्ट करता है तो हमारी मार्केट ऊपर से नीचे आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो यही चीज आपको पता है, इंडिया विक्स मुझे लगता है कल ऊपर जा सकती है, अच्छा खासा छह सात परसेंट ऊपर जा सकती है, एंड वहां से मुझे लगता है कि हमारी मार्केट कम से कम दो परसेंट तो नीचे आ ही सकती है। तो चलिए बात देखते हैं कि कल हमारी, कल हम लोग पैसा अर्न करते हैं कि नहीं करते हैं, बट I hope कि हम लोग करेंगे और डेफिनेटली करेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले स्टॉक की, जिसका नाम है टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर्स की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं, स्टॉक मैंने पहले भी आपको रिकमेंड करा था दो दिन तीन पहले, एंड आप क्लियरली यहां पर देख सकते हैं कि एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। प्लस आप देख सकते हैं continuously it's making lower lows and lower highs, ठीक है। अब इसने करा क्या है, let me show you, let's go to one hour time frame, ठीक है। वन आवर टाइम फ्रेम पे आप चेक करिएगा, इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकडाउन दिया है। ये देखिएगा, एक clearly head and shoulder pattern का ब्रेकडाउन दिया है। ब्रेकडाउन देने के बाद अगर ये कल रिटेस्ट भी करता है तो भी हम लोग शॉर्ट करके चल सकते हैं, बट I think ये यहां से कंटिन्यूस नीचे जा सकता है। एंड uh, मेरे जो टारगेट्स आ रहे हैं 540 तक के टारगेट्स आ रहे हैं, जो कि मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक वहां तक जा सकता है डेफिनेटली। अगर ये 560 का लेवल ब्रेक करता है तो 540 तक जा सकता है, और अगर ये 560 का लेवल कल ब्रेक करता है, आपको लिख रही है कि मार्केट वीक है, I will suggest you to buy a put option, और पुट ऑप्शन के थ्रू आप एक्सिस बैंक को होल्ड करके चल सकते हैं। मुझे लग रहा है कि ये शायद 540 तक जा सकता है, और कल मैं ऑप्शन की स्ट्रैटेजी एक्सपायरी मतलब ऑप्शन की स्ट्रैटेजी अप्रैल सीरीज की भी मैं शेयर करने वाला हूं अपने क्लाइंट्स को, अगर ये 560 का लेवल ब्रेक करके नीचे जाता है, ठीक है। सो लेवल्स में प्रोवाइड हो जाएंगे यहाँ पर आप लोगों को इंट्राडे के स्टॉक का नाम पता चल चुका है। Let's move to our next stock. Next stock is Sun Pharma. Let's open a daily time frame for that and yes, यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि STOC की परफॉर्मेंस क्या है। सबसे पहले आपको एक चीज देखनी है कि STOC कर क्या रहा है। Let me make let me zoom this particular, yes, आप देख सकते हैं this is the first high, this is the second high, this is the third high. क्या करा STOC ने, प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक करा, नीचे आया, दोबारा ऊपर गया एंड एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस से क्या करा, एक डोजी फॉर्म करी कल के trading सेशन के अंदर और आज एक गैप डाउन ओपनिंग हुई और STOC नीचे बंद हुआ है। आपको यहां पर क्लियर वे में दिख रहा है कि STOC ने किस तरीके से परफॉर्म करा और अपने प्रीवियस हाई को अभी तक इसने ब्रेक नहीं करा है। ठीक है, तो इस पे हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पे हम लोग एक शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। Let's move to a hourly time frame. आप क्लियरली देख सकते हैं कि STOC ने एक बहुत बढ़िया बियरिश कैंडल बनाई है, उसके बाद लास्ट आवर में एक इनसाइड कैंडल बनी है। जैसे ही इन दोनों का ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलता है, जैसे ही इन दोनों का ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, एक क्लियर सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल सकता है और एक बढ़िया टारगेट्स हमें इसके अंदर भी देखने को मिल सकते हैं। Okay, so let's move to our next stock, that is Axis Bank हो गया, टीवीएस मोटर हो गया। ओके, इस STOC की भी बात कर लेते हैं विच इज एक्सिस बैंक. ठीक है, एक्सिस बैंक की अगर मैं बात करता हूं, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी इस पर्टिकुलर STOC के बारे में बताया था कि STOC ने क्या करा था। ये particular resistance it gave a breakout, breakout देने के बाद रीटेस्ट दोबारा ऊपर गया बट अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पाया जो कि ये लेवल था। दोबारा नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करा एंड कंटिन्यूसली अब ये दोबारा नीचे जाने की तैयारी कर रहा है। आप यहां पर चेक करिए, देखिए आपको कैंडल स्टिक पैटर्न्स को ही समझ लाइए। क्या करा इसने, नीचे आया, उसके बाद हमने अगली कैंडल देखी वो यहां खुली इस लेवल पे, वो और नीचे गई बट ऊपर फिर बाइंग आ गई। तो ये एक सेटअप था कि यहां पर हम लोग समझ सकते थे कि बाइंग आ सकती है, बट जब हम लोगों ने फर्दर स्टडी करी, बैक टेस्टिंग करी, तो हमें पता चला एक कैंडल एक ऐसी यहां पर भी बनी थी, फिर भी एक सेलिंग प्रेशर आ गया। कुछ कैंडल्स यहां पर भी ऐसी बनी थी, तब भी एक सेलिंग प्रेशर आ गया। तो भाई इस पे भरोसा नहीं करना है हमें। और उसके बाद क्या हुआ, आज के दिन वही फॉल हमें दोबारा देखने को मिला। सो कल अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो एक सेलिंग प्रेशर बहुत बढ़िया सा हमें देखने को मिल सकता है। सो यहां पर आपको टारगेट्स बता दिए जाएंगे, मतलब ऑलमोस्ट 678 के नीचे ही शॉर्ट करना है एंड बढ़िया टारगेट्स आपको इसके अंदर भी देखने को मिल सकते हैं। ओके, सो चलिए बात करते हैं आर नेक्स्ट STOC की, which is Indian Bank. Okay, Indian Bank की मैं बात करना चाहूंगा एंड आप STOC को समझेगा, पैटर्न या बिहेवियर को समझेगा, STOC कर क्या रहा है। STOC आप देखिएगा एक चैनल के अंदर ये पूरा सीमित हो चुका है। ठीक है, यहां पर आप देखिएगा, ये देखिए, ये आपको अगर मैं बताना चाहूं, this is a type of a wedge formation भी हम लोग इसे कह सकते हैं और एक बियरिश पेनेंट पैटर्न भी कह सकते हैं। बट ये बियरिश पेनेंट पैटर्न में इसको हाईली नहीं कहूंगा मैं, इसको लो, बहुत लो बियरिश पैटर्न कहूंगा, वो भी पेनेंट पैटर्न, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो डाउन साइड की तरफ रैली कर रहा है एंड आई डोंट थिंक कि इसके जो टारगेट्स होंगे वो ज्यादा हायर होंगे, बट अगर वेज फॉर्मेशन के हिसाब से लेकर चले तो टारगेट्स भी हायर हमें देखने को मिल सकते हैं। So what you have to do, अगर ये इस लेवल का ब्रेकडाउन देता है, let me make a trend line for you, okay. So अगर ये इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देता है तो almost almost I can expect कि ये इस लेवल तक और इस लेवल तक आ सकता है, जो कि बहुत बढ़िया टारगेट्स है ऑन अ परसेंटेज वाइज और on a intraday basis also. So मेरे को तो सारे स्टॉक सजेस्ट कर रहे हैं कि सेल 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 ऑप्शन हम लोगों ने हेजिंग कर रखी है, बैंक निफ्टी कर रखा है, आज इंट्राडे में भी मैंने खुद प्रॉफिट्स अर्न करे हैं। uh, मैंने थोड़ा से कॉल या पुट ऑप्शंस के थ्रू अर्न करा है। एंड गाइस एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बताना भूल गया, मेरे साथ आज क्या हुआ, आज ज़ेरोधा पे मैं ट्रेड कर रहा था। मैं जनरली ऑप्शंस को ज़ेरोधा में ट्रेड नहीं करता, मैं फायर्स के थ्रू ट्रेड करता हूँ, बट ज़ेरोधा में मैं ट्रेड कर रहा था एंड अराउंड मैंने सिक्सटी रुपीज़ पे कोई पुट ऑप्शन बाय करा था एंड वो चल रहा था वन फिफ्टी नाइन पे, वन फोर्टी नाइन पे, and I have fifty five hundred quantities and so one forty nine पे वो ट्रेड कर रहा था और जब मैं उसे एग्जिट कर रहा था तो पूरा का पूरा ट्रेड ज़ेरोधा हैंग हो गया था। एंड मैंने अपने क्लाइंट से भी पूछा था कि उन लोगों का भी क्या ये सेम चीज़ हो रहा है, ग्लिच हो रहा है, बट एक्चुअल में मैं वीडियो बनाने वाला था, बट उससे पहले मैंने सोचा वीडियो छोड़ो, वो मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट कर रही है बिकॉज मैंने पुट बाय करा हुआ था एंड तो मुझे जल्दी से जल्दी एग्जिट करना है। मैं बार बार एग्जिट कर रहा हूँ, बार बार वो ऑर्डर कैंसिल हो रहा है, कम से कम छः से सात बार कैंसिल हुआ, फिर मैंने 130 पे करा, उसके बाद वो 140 तक दोबारा गया, मैंने फिर करा, कम से कम छः बार वो कैंसिल करा, उसके बाद वो 113 पे आया तो भी मैंने कैंसिल करा। एंड मौके पे मुझे फिर नब्बे रुपए में जब मैं वीडियो बना रहा था तो नब्बे रुपए में मैंने देखा कि वो एग्जिट कर गया। तो मुझे नहीं पता कि वो वीडियो का डर था कि वो एग्जिट कर गया कि क्या था, बट तीन बार मेरे साथ ऐसा हुआ आज के दिन कि ज़ेरोधा ने ग्लिच करा और मैं सोच रहा था ट्विटर में उन्हें टैग करूंगा, बट मैंने सोचा छोड़ा, बट प्रॉफिट के साथ ही निकला हूं, कोई बात नहीं। बट अगर ये आप लोगों के साथ हुआ है तो प्लीज अपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। बात करते हैं यार लास्ट स्टॉक की, that is iBull housing finance. Clearly यहां पर आपको बताने की तो जरूरत है ही नहीं, आपको देखिए इतनी नॉलेज अब आप लोगों को भी प्रोवाइड हो जाती है जब भी आप लोग रेगुलरली हमारे साथ ट्रेड करते हैं, ठीक है। यहां पर आप देखिएगा एग्जैक्ट अपने ये सपोर्ट लेवल पे एंटर कर चुका है, क्लियरली ये ऊप-, नीचे आ रहा है, ऊपर जाने की कोशिश करता है, बट एक शार्प सेलिंग प्रेशर हम लोग बार बार देखने को, हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये स्टॉक वीक है, अगर ये 190 के लेवल को ब्रेक करता है सो आई डोंट नो कि भाई ये कितना नीचे जा सकता है, बट नीचे अच्छा जा सकता है, ठीक है। सो करना क्या है, 190 के नीचे या 190.5 के नीचे go for a short, clear short, and I think ये अच्छे टारगेट्स दे सकते हैं। स्टॉक की बात करें तो एक है पर्टिकुलर स्टॉक जो हम लोग होल्ड करके गए हुए हैं, पेट्रोनेट, जो कि मैंने अपने क्लाइंट्स को बाय करवा रखा है और मतलब कुछ, अ, फ्यूचर में, मतलब जो मेरे अलग क्लाइंट्स हैं एंड कैश सेगमेंट अभी भी हम लोग बाय हैं, ठीक है, बट मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा यहां पे ज्यादातर स्टॉक्स की तरफ मूव मत करिए, मार्केट आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकती है। लॉन्ग की तरफ जाना है तो जो तीन स्टॉक्स मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं अगली वीडियो में, उसमें ज्यादा फोकस करिएगा। Let's move to Bank Nifty. आज आपको दिखाते हैं कि कैसे प्रॉफिट अर्न करा गया है। ओके ओके ठीक है, यहां पर just wait a second, market खुली है एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ठीक है। मार्केट ने क्या करा, देखिए मैंने किस तरीके से अर्न करा है, let me tell you. Market खुली है एग्जैक्ट इस पॉइंट पे, ठीक है, 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर खुली, जो कि 15 मिनट्स का था, कोई बात नहीं, इट्स अ गुड साइन। उसके बाद वो नीचे आई, नीचे आई और इसने ये वाली कैंडल बना के ऊपर गई। तब तक मैं वेट करते रहा, अगली कैंडल का मुझे वेट करना था, अगली कैंडल मेरे लिए होनी चाहिए थी, या फिर इस पर्टिकुलर पॉइंट से gap up. Let me clear, मैं यहाँ पर थोड़ा सा और अच्छे से दिखा देता हूँ। यस, ये जो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है ना, मतलब नीचे 200 नीचे के नीचे से रिजेक्शन हमें देखने को मिला। तो मेरा एम क्या था कि या तो यार इस लाइन के ऊपर इसे अपनी क्लोजिंग देनी पड़ेगी, इसकी लाइन के ऊपर अपनी क्लोजिंग, और एक ग्रीन कैंडल होनी चाहिए। बट एक्चुअल में वो ऊपर गया, मैंने ट्रेड नहीं करा because I have to wait for the closing. उसके बाद वो नीचे आया, नीचे आया and eventually it gave a breakdown. जैसे ही इसने ब्रेकडाउन दिया, मैंने अगली कैंडल का वेट करा, अगली कैंडल ने ऊपर रिटेस्ट करा, फिर दोबारा नीचे आ रही थी, मैंने ट्रेड नहीं करा, इस कैंडल पे ट्रेड नहीं करा, इस कैंडल पे मैंने आके ट्रेड करा एंड मुझे बहुत बढ़िया रिजल्ट मिल गया था। मेरा जो टारगेट्स थे, प्रॉबेबली मेरे जो टारगेट्स थे वो थे ये पर्टिकुलर लेवल पे, एग्जैक्ट इस लेवल पे इसने होल्ड करा एंड यहां पर मैंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी, ठीक है। उसके बाद मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, मैंने बाय साइड में कोई ट्रेड नहीं लिया। उसके बाद मैंने एक सेल साइड में ट्रेड लिया था एंड वो मैंने वन मिनट के टाइम फ्रेम से लिया था। Just wait a second, yes, ये वाला लेवल है, हाँ, uh, एक सेकेंड, नहीं ये वाला पॉइंट, यस यस यस, हाँ। अब आप देखिएगा हम लोगों ने क्या करा था, let me make it clear for you. ये फॉल देखा आपने, ये वाला फॉल, ये वाला जो फॉल आया था, सबसे पहले मैं सारी ड्राइंग्स को हटा देता हूं। ये जो फॉल आया था, इस फॉल पे मैंने कोई ट्रेड नहीं करा, ठीक है। इसके बाद जब ये ऊपर जाना स्टार्ट करा तो मैंने ट्रेड करा, मैंने अपने क्लाइंट्स को बाय करवाया। क्या रीजन था? अभी एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर रहा हूं, आपका सारा का सारा डाउट्स अपने आप क्लियर हो जाएगा गाइस। ये मैंने ड्रॉ करा, कैन यू टेल मी मैंने शॉर्ट क्यों करा? आपको अपने आप पता चल रहा है गाइस।
फॉल, एक पुल बैक, शार्प फॉल, एक पुल बैक। पुल बैक कहां लिया गया है? पुल बैक लिया गया है बेटा 50% पे। और जब वहां पर इसने डबल टॉप क्रिएट करा, मैंने यहीं पर ही अपने क्लाइंट्स को शॉर्ट करवाया, मैंने यहीं पर ही अपने क्लाइंट्स को शॉर्ट करवाया एंड मैंने खुद शॉर्ट करा एंड बहुत बढ़िया प्रॉफिट मुझे देखने को मिला। And yes, we are still holding this particular trade और मुझे गारंटीड है कि मुझे लग रहा है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक और नीचे जा सकता है। तो अब आपको क्या करना है, आपको करना है जैसे ही ये इस लेवल के नीचे जाता है, जो कि आ रहा है 32,750 के नीचे, जैसे ही जाता है, go for a clear short, go for a clear short and I think कि आपको अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, मैं कहूं अगर बाय चांस गैप अप भी खुल जाता है तो भी जाके शॉर्ट करिए। गैप अप खुलता है, 15 मिनट की कैंडल का वेट करिए, उसके बाद शॉर्ट कर डालिए। मुझे मतलब मैं ये नहीं कह रहा मेरे पास है तो, बट आप सिनेरियो समझिएगा। Let's move to one Nifty as well. ये देखिए निफ्टी का क्या था सिनेरियो, देख रहे हैं, एग्जैक्ट 50% पे टेस्ट करा, एक और फॉल, एग्जैक्ट 50% पे टेस्ट करा, एक और फॉल, ऊपर गया, it created a, it created a double top. आप पॉइंट समझ रहे हैं किस तरीके से एनालिसिस होती है, आपको बिहेवियर समझना है, आपको सारी चीजें समझनी होती हैं एंड उसके बेसिस पे आप लोग ट्रेड्स ले पाते हैं। ठीक है, सो आई होप मैंने आप लोगों को बहुत कुछ सिखाया होगा एंड इसी के बेसिस पे, इसी के साथ जो 3 स्टॉक्स मैं बाय करने वाला हूं, अपने क्लाइंट्स को बाय करवाने वाला हूं, उसमें से 2 स्टॉक्स मेरे पास ऑलरेडी हैं बहुत टाइम से। ठीक है, एक स्टॉक मैं बाय करने वाला हूं, वो 3 स्टॉक्स की वीडियो आप जरूर चेक करिएगा। एंड गाइस, हमारे चैनल को 1 लाख तक रीच करने में मदद करिए, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करिए हमारा चैनल एंड बोलिए कि सब्सक्राइब जरूर करें। फ्री में सब्सक्राइब ना करें, हम आप लोगों को एजुकेशनल कंटेंट डेफिनेटली प्रोवाइड करा रहे हैं। यूज करिए हमारे चैनल को एंड उसके साथ फायदा उठाइए। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए मैं shivansh bhasin signing off, bye bye.